Hello everyone, welcome to cook with Shagun. आज हम बनाएंगे गुजराती स्टाइल मेथी भाजीना मुठिया। ये जो मुठिया है वैसे तो लौकी से बनता है, लेकिन अभी सर्दियों के दिनों में मेथी अच्छी मिलती है, तो आज हम मेथी से बनाएंगे। यहाँ पे मैंने दो कप मेथी ली है और इसे साफ़ करके पानी से धो लिया है। उसके बाद हम इसे बारीक बारीक काट लेंगे। यहाँ पे मेथी कट जाए उसके बाद यहाँ पे तीन हरी मिर्च मैंने ली है, क्योंकि हम इसमें कोई भी लाल मिर्च पाउडर नहीं यूज़ करेंगे। तो तीन हरी मिर्च को भी मैंने मोटा मोटा काट लिया है। उसके बाद यहाँ पे मैंने 12 से 13 लहसुन की कलियाँ ली है। लहसुन को छील के हम इसे सिल्वर टेप में डाल देंगे। उसके बाद कटी हुई मिर्च डालेंगे और दो छोटे अदरक के टुकड़े डाल देंगे। इन सबको हम कूट लेंगे। हमें इसे बारीक नहीं कूटना है, थोड़ा मोटा मोटा ही हम इसे कूट लेंगे। इससे जो मुठिया है उसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। आधा कप बाजरे का आटा लिया है और पौना कप मैंने गेहूं का दरदरा आटा लिया है, जिससे हम सीरा बनाते हैं वो आटा है। ये थोड़ा सा दरदरा होता है। तो पौना कप आटा और आधा कप बाजरे का आटा, इस तरह से हमें दोनों लेना है। कुटी हुई लहसुन, मिर्च और अदरक का जो पेस्ट था वो डाल देंगे। आधी बड़ी चम्मच नमक डाल देंगे। नमक अपने स्वाद के अनुसार भी आप डाल सकते हो। उसके बाद यहाँ पे दो बड़े चम्मच तेल लिया है, सरसों का तेल नहीं है ये। एक छोटी चम्मच लिया है हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच डाला है अजवाइन, एक छोटा नींबू का रस डाला है, एक बड़ा चम्मच शक्कर डाला है। आप यहाँ पे शक्कर अवॉइड कर सकते हो कुछ, क्योंकि गुजराती खाने में थोड़ी शक्कर तो डालते ही है। उसके बाद जो मेथी हमने काटी थी वो इसमें डाल देंगे। इन सबको हम मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम इसका आटा गूंथ लेंगे। यहाँ पे आटा हमें नरम नहीं बनाना है, पराठे जैसा ही इसे हमें गूंथना है। तो थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के आटा तैयार कर लेंगे। आटा गूंथ जाए उसके बाद थोड़ा सा ऊपर से तेल लगा के आटे को चिकना कर लेंगे। उसके बाद हम 15 मिनट के लिए इसे रेस्ट पे रख देंगे तो आटा सेट हो जाएगा मसाले के साथ। उसके बाद हथेलियों में थोड़ा सा तेल लगाएंगे और थोड़ा सा आटा लेंगे और उसमें से सिलेंडर शेप बना लेंगे। ये थोड़ा सा पतला हमें बनाना है। आप देख सकते हो इस तरह से सिलेंडर शेप हमें देना है।
साइड में मैंने एक प्लेट ली है क्योंकि हम इसे स्टीम करने वाले हैं। तो इस तरह से मैंने प्लेट ली है, उसके ऊपर मैंने ऑयल से ग्रीस कर लिया है और एक बाजू मैंने जो स्टीमर था उसमें पानी उबलने के लिए छोड़ दिया है। ये नाश्ता वैसे तो मेथी और बाजरे की वजह से हेल्दी ही है, लेकिन हम यहाँ पे इसे स्टीम करके बनाएंगे तो और ये ज़्यादा हेल्दी बन जाएगा। जो स्टीमर है उसमें पानी भी उबल चुका है, तो ये प्लेट हम इसमें डाल देंगे। गरम होती है, इसी वजह से हमें ध्यान रखना है, थोड़ा सावधानी से हम प्लेट को रखेंगे। उसके बाद ढक्कन ढक देंगे और करीबन 25 से 30 मिनट तक हम इसे स्टीमर में स्टीम करने के लिए छोड़ देंगे। यहाँ पे हमें मीडियम आंच पे इसे स्टीम करना है। 25 से 30 मिनट के बाद आप देख सकते हो अच्छी तरह से ये स्टीम हो चुके हैं और जो इसका कलर था वो भी चेंज हो चुका है। अब हम इसे ठंडा होने देंगे, उसके बाद ही कट करेंगे। पूरी तरह से ये ठंडा हो जाए उसके बाद ही आप इसे कट करना, वरना ये गरम-गरम में क्या होगा कि ये टूट जाएंगे और उसका राउंड शेप नहीं बनेगा। तो इस तरह से आप धीरे-धीरे इसे काट लीजिए। आप देख सकते हो कि ये अंदर से भी बहुत ही पक चुका है, एकदम स्टीम हो चुका है। ये खाने में बिल्कुल नरम होते हैं तो हम इसे इजीली खा सकते हैं। आप इसे चाय के साथ खाओगे तो बढ़िया लगेगा। इसे रात को भी खाने में बना सकते हो। अब हम इसके ऊपर तड़का लगाएंगे। तड़के के लिए एक पैन लेना है, उसके अंदर 3 से 4 बड़े चम्मच तेल डालना है। तेल गरम हो जाए तब हम आधी बड़ी चम्मच यहाँ पे राई डाल देंगे, आधी बड़ी चम्मच जीरा डाल देंगे। उसके बाद 1/4 टीस्पून यहाँ पे हींग डाली है। उसके बाद थोड़े से करी पत्ते डाले हैं, इससे इसका जो फ्लेवर आएगा बहुत बढ़िया आएगा। 2 बड़े चम्मच जो वाइट तिल आते हैं वो डाले हैं। हम जो मुठिया है कट किए हुए वो डाल देंगे और इस तड़के में इसको मिला लेंगे अच्छी तरह से। तो यहाँ पे हमारे मेथी के जो मुठिया है वो बिल्कुल रेडी है। आप इस तरह से घर पे एक बार ज़रूर ट्राई करना। अगर थोड़ा सा भी पसंद आया हो ये वीडियो या ये रेसिपी तो ज़रूर इस वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना आपके फ्रेंड्स और फैमिली ग्रुप में, और चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना जो बिल्कुल बिल्कुल फ्री है। Thank you for watching.